हालो दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे अगर आप IRCTC से ततकाल टिकट बुक करते हैं और बुकिंग के टाइम होते होते बुक होते होते पेमेंट होने के बाद प्रोसेसिंग होते होते जो है यहाँ पे अगर आपकी जो टिकट है वो बेटिंग बन जाती है तो जो है डिटक्ट होते हैं पूरी जनकारी आपको इस वीडियो में प्रभाइट करेंगे यहां पर बहुत-बहुत सारे क्यूरी कोश्चन आ रहे थे कमेंट्स आ रहे थे इसरे हम ततकाल ततकाल टिकट बुक करते हैं आयार सिटी से और बुकिंग के टाइम में जो है वहाँ प आयार सिटी से तो यहां पर जो है जब आप चेक करते हैं उससे में जो है टिकट आपका एवलेवल होता है बट यहां पर प्रोसेसिंग होते हुए टिकट बुकिंग करते करते हैं यहाँ पर आपको Ticket बेटिंग आती है तो देखे यहाँ पर कनफरमेशन का जो चांशे सोता है बेटिंग पर करता है अगर आपकी बेटिंग जो है पैंच, छे या दस के भिर्बीन होती है तो यहाँ पर 90% चंशे सोती है कि वो जो है टीकट आपकी confirm हो जाती है अगर वही betting जो है ज्यादा आ जाती है तो उस इस्तिती में जो है chances कम होते हैं जो है यहाँ पे confirm होने की तो एटीपरंड करता है class पे भी अगर आपकी ticket जो है 3 AC का है 2 AC का है, 4 AC का है और उसमें अगर betting जो है आपका 4-5 आगया तो भी यहाँ पे मुश्किल होता है confirm होना अगर यहीं sleeper का है तो sleeper में chance होते हैं 90% की जो है आपको जो betting अगर 10 तक है तो वो confirm हो जाती है तो यह depend करता है आपके class पे कि किस class के लिए आपकी जो है यहाँ पे ticket book की गई है किस reservation category में आपकी book की गई है अब बात काती है कि अगर हमारा ticket जो है यहाँ पे betting निकल गया और कल की support data 14 तारिक है 15 तारिक का जो हमारा ticket है और यहाँ पे आपको यह देखना होता है कि अगर आपकी जो है ticket का जो है जो चार्ट बनती है चार्ट के समय तक जो है confirm नहीं होता है तो वो automatically जो betting ticket है वो cancel हो जाती है ततकाल केस में जरूर धियां रखेगा कि अगर आप ततकाल booking करते हैं ticket book करते हैं IRCTC के माध्यम से तो अगर आपकी जो है चार्ट बनने तक जो है अगर आपकी ticket जो है confirm नहीं होती है तो उसका refund जो है automatically जो है हो जाती है आपको कुछ भी नहीं करने है simply जो है वो refund हो जाता है अब बात आती है कि refund जो आती है उसमें कितना deduction होता है और कितने time जो है लग जाती है refund आने में चलिए उसकी आपको जनकारी दे जते हैं तो यहाँ पे मैंने bank का statement जो है यहाँ पे open कर लिया है देखिए हमने 9 अप्रेल को जो है यहाँ पे ततकाल ticket जो है book किया था जो देख सकते हैं to transfer INV IRCTC railway ticket booking railway ticket booking जो हुआ था यहाँ पे 2010 रुपे की ticket book हुआ था 9 अप्रेल को और यह refund जो हमें आई हैं वो देख सकते हैं यहाँ पे 12 अप्रेल 2023 को by transfer INV refund of इतना देखिए इसका यह आया है और इसका जो है यहाँ पे transaction ID है और 1800 रुपे जो है payment हमें refund आई है तो यहाँ पे total जो है यहाँ पे 2010 रुपे की ticket थी यहाँ पे 310 रुपे जो हैं यहाँ पे deduct हो गए है तो यहाँ पे जो है transfer जो है ticket का वो 3 days के अंतरगत जो हमें refund आ गई है इससे आपन माल लगा सकते हैं कि कितना जो है हमें यहाँ पे deduct हुगा है amount और 3 days में जो है working day में जो है यहाँ पे payment भी जो है refund आ जाती है पहले जो है यह process जो है एक बीक तक भी लग जाती थी payment refund आने में तो कुछ fast service यहाँ पे हुई है अगर आपका जो है cancel होती है ticket तो वो refund जो है 3 days के अंतरगत जो है आपको refund हो जाती है त्वेता दोस्तों आज का most informative वीडियो जो हमने इस वीडियो में कवर की है कि अगर आप भी जो है आपको प्रोसेस करने की जुरुवत नहीं है खाली आप एध्यार रखिएगा कि चार्ट बनने तक जो है आपको अपना आयर सेटी की जो status है टीकेट की जो status है PNR status वो हमिसाद चेक करते रहिए और जैसे कनफर्म नहीं होती है तो जो है आपके एकांट में जो है आपको रिफंट आ जाती है अगर वीडियो अच्छा लगा हो लाइक कीजिए चैनल पे अगर पहली बार विजिट किये तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर बेल आइकन जोरो पेस कर लिजिएगा ताकि आपको इसे तरह की नोलेजबल वीडियो हमेशा आपको मिलती रहे मिलते हैं किसी नहीं इंफर्मेटिव वीडियो के साथ तब तक लिबाए जाएं कि बार दो झाल कि आपको वीडियो के साथ तब तक लिए तक लिए पार पंग।